सो फ्रेंड्स, ये हमारा थर्ड लेक्चर है करंट electricity and magnetism के ऊपर। सो हम लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। How can we measure water flow emerging from a pipe? We can find it from the amount of water litre. मतलब इस क्वेश्चन हमें ये क्वेश्चन दिया है कि जब अगर कोई भी पाइप में से पानी अगर फ्लो होगा तो हम उसे कैसे मेज़र करेंगे, तो उसका आंसर भी हमारे पास है। तो हम उसे लीटर्स में मेज़र करेंगे। मतलब हम कोई एक स्पेसिफिक टाइम लेंगे और उसी टाइम के अंदर हम कितने लीटर्स पानी उस पाइप में से बाहर आया है तो हम उसे मेज़र करेंगे। अब हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, we have seen that electric current is produced due to the flow of charge particle. तो हमने देखा कि जो इलेक्ट्रिक करंट है तो वो चार्ज पार्टिकल के फ्लो होने से प्रोड्यूस होता है। Electrical charge flowing through a wire in one second can be called unit current. मतलब अगर हमारे पास कोई भी वायर है और उस वायर में से जो इलेक्ट्रिक चार्ज फ्लो हो रहा है वन सेकंड में, तो हम उसे क्या कहेंगे, यूनिट करंट। मतलब एक वायर है तो हम इमेजिन करेंगे ये हमारा है वायर, और अगर इस वायर में से जो इलेक्ट्रिक करंट है एक सेकंड में कितना इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो हम उसे कहेंगे unit current. The SI unit of electric current is coulomb per second और एम्पियर। जो इलेक्ट्रिक करंट का जो एसआई यूनिट है, मतलब हम कौन से यूनिट में इलेक्ट्रिक करंट को मेज़र करेंगे तो वो है हमारा कूलाम पर सेकंड या फिर एम्पियर। तो इसका आंसर हमें मिल चुका है, हम एम्पियर में इलेक्ट्रिक करंट को मेज़र करेंगे। तो अगर हमारे पास कोई भी इलेक्ट्रिक करंट है, उससे अगर हमने मेज़र भी कर लिया तो उससे मेज़र करने के लिए हमारे पास हमें यूनिट की ज़रूरत पड़ेगी। और तो इलेक्ट्रिक करंट को मेज़र करने के लिए जो एसआई यूनिट की हमें ज़रूरत पड़ेगी तो वो है एम्पियर या फिर कूलाम पर सेकंड। मतलब कितने coulomb electric charge per second में एक वायर में से पास हो रहे हैं तो हम उसे कहेंगे कूलाम पर सेकंड या फिर ampere. So friends, I hope आपको अभी तक समझ में आ गया होगा। तो अब हमारे पास ये फॉर्मूला है one ampere equal to one A, तो ये कैपिटल ए वन एम्पियर को शो करता है और एक ampere equal to one coulomb per second. मतलब देखिए अगर हमारे पास वन एम्पियर है, वन एम्पियर, तो उसकी वैल्यू होगी coulomb per second, one coulomb per second one ampere की वैल्यू होगी। अब हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रिक सेल के बारे में। सो अगर हम इलेक्ट्रिसिटी के बारे में पढ़ रहे हैं तो उसके बाद हम इलेक्ट्रिक सेल के बारे में हमें पढ़ना ही चाहिए।
सो इलेक्ट्रिक सेल होता क्या है? A source is required to produce a uniform flow of charge in a circuit. तो हमने अभी देखा कि सर्किट में अगर हमने इलेक्ट्रिक करंट को फ्लो किया तो उसके लिए हमें एक पोटेंशियल डिफरेंस चाहिए या फिर कोई ना कोई एक सोर्स चाहिए। तो उसी सोर्स की जो हमें ज़रूरत होती है तो वो इलेक्ट्रिक सेल पूरी करता है। Such a general device is a electric cell. मतलब एक ऐसा सोर्स, एक कोई भी सर्किट में हमें एक सोर्स चाहिए इलेक्ट्रिक करंट को फ्लो करने के लिए, और वही जो इलेक्ट्रिक सोर्स होता है तो हम उसे कहेंगे electric cell. Various types of electric cells are available today. तो हमारे अभी डेली लाइफ में बहुत सारे इलेक्ट्रिक सेल्स प्रेजेंट हैं। जैसे ये हमारे पास एक डायग्राम है, हम कार में डिफरेंट टाइप का सेल यूज़ करते हैं, घड़ी में अलग टाइप का सेल यूज़ करते हैं। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जिसमें हम डिफरेंट टाइप्स के सेल यूज़ करते हैं। This are use in the range of machines from the wrist watch to submarines. जो इलेक्ट्रिक सेल्स होते हैं हम वो रिस्ट वॉच, घड़ी से लेकर सबमरीन्स तक यूज़ करते हैं। Out of this you must be aware of solar cell. तो इन्होंने ये हमें दिया है कि सेल के बाद आपको सोलर सेल के बारे में भी पता होगा। तो सोलर सेल आखिर है क्या? सोलर सेल एक ऐसा मशीन है जो, जो भी सन से आई हुई एनर्जी होती है, सन रेज होती है, तो उन्हें इलेक्ट्रिक करंट में, सो ये है हमारी सन रेज, सन रेज। तो सोलर सेल सन रेज को इलेक्ट्रिक करंट में कन्वर्ट करता है, मतलब एक एनर्जी को दूसरी एनर्जी में ट्रांसफॉर्म करता है। तो ये है सोलर सेल का work. The main function of various electric cell is to maintain a constant potential difference between two terminals. So जो हमने अभी पढ़ा कि कोई भी जो इलेक्ट्रिक सेल होता है उसका मेन फंक्शन ये होता है कि पोटेंशियल डिफरेंस सर्किट में रहना चाहिए। तो ये है इलेक्ट्रिक सेल का real work. The electric cells work on the electric charge to maintain a constant potential difference, about which you will learn later. Let us learn about the electric cell are currently in use. मतलब हमें इलेक्ट्रिक चार्ज के बारे में और पढ़ना है, लेकिन वो हम बाद में पढ़ेंगे। हम अभी इलेक्ट्रिक सेल्स के डिफरेंट टाइप्स कौन से होते हैं और उनके बारे में हम नॉलेज लेंगे। सो फ्रेंड्स, अब हम पढ़ेंगे Dry cell. जो Dry cell होता है वो एक इलेक्ट्रिक सेल का टाइप होता है। The dry cell are use in our radio sets, wall clocks and torch. So हमें तो पता है हम हमारी डेली लाइफ में Dry cell को यूज़ करते हैं। ये जो आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है ये है Dry cell का। तो ये Dry cell हम बहुत जगह पर यूज़ करते हैं, जैसे कि रेडियोज़ में हम यूज़ करते हैं, वॉल क्लॉक्स में हम Dry cell को यूज़ करते हैं और टॉर्च में भी हम Dry cell को यूज़ करते हैं। This are available in three four sizes. तो हमें तो पता है जो Dry cells है वो स्मॉल साइज़ का होता है, लार्ज साइज़ का होता है। तो ऐसे बहुत सारे टाइप्स के लार्ज Dry cell हमें हमारी डेली लाइफ में देखने को मिलते हैं।
The construction of a dry cell is shown in figure 4.2। तो ये है हमारी फिगर 4.2 Dry cell. तो इसमें हमें जो Dry cell है उसका कंस्ट्रक्शन हमें दिया है। तो try this, take a lid dry cell and remove its outer covering. So हमें कोई भी एक Dry cell लेना है और उसके आउटर कवरिंग जो स्टील, शायद स्टील जैसे दिखता है, तो स्टील जो होता है आउटर कवरिंग उसे हमें रिमूव करनी है। Inside you will find a whitish metal layer, which this is a zinc metal layer. So जो आउटर कवरिंग है उसके नीचे हमें एक जिंक की लेयर दिखेगी और वो जो जिंक की लेयर होगी तो वो वाइटिश कलर की होगी। तो ये आपको पेपर में आ सकते हैं कि जो आउटर कवरिंग के नीचे कौन सी लेयर होगी, तो वो है हमारी जिंक की layer. This is the negative terminal of the cell. जो जिंक की लेयर होगी वो हमारी निगेटिव टर्मिनल होगी। Now carefully break open this layer. अब उस जिंक की लेयर को हमें केयरफुली ओपन करना है। There is another layer inside and electrolyte is filled between this two layer. So जो हम इमेजिन करेंगे कि ये हमारी जिंक की लेयर है और तो उन्होंने ये कहा है कि जिंक की लेयर को हमें केयरफुली रिमूव करना है, फिर उसके बाद हमें एक और लेयर मिलेगी। तो उस लेयर का नाम नहीं दिया है, लेकिन वो जो लेयर मिलेगी और जिंक की लेयर, दोनों लेयर्स के बीच में हमारे पास इलेक्ट्रोलाइट होगा। मतलब ये जो सेल है तो ये फर्स्ट लेयर और ये जिंक की लेयर, तो इन दोनों के बीच में ये हमारे पास इलेक्ट्रोलाइट है जो हमें बताया गया है। The electrolyte contain negatively charge and positively charge ions. So जो इलेक्ट्रोलाइट होगा हमारे पास उसमें निगेटिव और पॉजिटिव दोनों चार्ज आयंस प्रेजेंट होंगे। The electrolyte is a wet pulp of zinc chloride. जो इलेक्ट्रोलाइट होगा वो जिंक क्लोराइड का वेट पल्प होगा और अमोनियम क्लोराइड। सो ये है हमारा जिंक क्लोराइड का formula Z N C L two और अमोनियम क्लोराइड का फार्मूला है N H four C L. तो ये है हमारा अमोनियम क्लोराइड और यह है जिंक क्लोराइड। सो इलेक्ट्रोलाइट किससे मिलकर बना होता है? जिंक क्लोराइड और अमोनियम क्लोराइड से मिलकर इलेक्ट्रोलाइट बना होता है। There is a graphite rod at the centre of the cell. So ये सेल के स्ट्रक्चर में हमें एक ग्रेफाइट रॉड दिख रही है, तो ये ग्रेफाइट रॉड पॉजिटिव टर्मिनल का काम करेगी। This is positive terminal of the cell. A paste of manganese dioxide is filled outside the rod. तो ये जो रॉड है इसके आसपास ये जो आपको पेस्ट दिख रहा है तो ये होगा हमारा manganese dioxide M N O two, M N O two. तो मैग्नीज डाइऑक्साइड जो होगा वो हमारे ग्रेफाइट रॉड के आजू बाजू कवरिंग होगा। Because of the chemical reaction of all these chemicals, electrical charge is produced on the two terminal. और ये जितने भी केमिकल्स है हमारे पास, जिंक की लेयर, फिर उसके बाद में इलेक्ट्रोलाइट, उसके बाद में सेकंड लेयर, और फिर ये हमारे पास जो मैग्नीज डाइऑक्साइड का जो हमारे पास पल्प होगा, उसके सेंटर में हमारे पास एक ग्रेफाइट की रॉड होगी। तो ये सब जितने भी केमिकल्स हैं, इनसे जो भी केमिकल रिएक्शन होगी तो उससे हमारे पास इलेक्ट्रिकल चार्ज प्रोड्यूस होगा और वही electrical current flow in the circuit. तो यही करंट हमारे पास हम यूज़ करते हैं। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको Dry cell समझ में आ गया होगा। सो अब इसके नीचे हमारे पास एक और पैराग्राफ है, तो हम इस पैराग्राफ को भी पढ़ लेंगे। Due to the wet pulp use in this cell, ये जो सेल है उसमें जो वेट पल्प हमारे पास यूज हुआ है ग्रेफाइट के आसपास, the chemical reaction proceed very slowly. तो ये जो वेट पल्प है उसके वजह से जो केमिकल रिएक्शन है वो बहुत स्लो होगी। Hence the large electric current can not be obtain from this. और इसी केमिकल रिएक्शन की वजह से हमारे पास बहुत ज़्यादा कोई इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस नहीं होगा। Compare to the electric cell using the liquids, मतलब ये जो Dry cell है इसमें जो भी इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस होगा वो उतना हाई लेवल का नहीं होगा compare to the liquid cells. अब हम आगे लिक्विड सेल के बारे में पढ़ेंगे तो उनसे जो इलेक्ट्रिक करंट फ्लो प्रोड्यूस होगा तो वो ज़्यादा प्रोड्यूस होगा with compare to dry cell. Dry cells are very convenient to use as this can be held in any direction with respect to ground and can be used in mobile instrument. तो हम Dry cell को बहुत जगह पर यूज़ करते हैं। सो फ्रेंड्स, मैं इसके लेक्चर के लास्ट में आपसे एक फैक्ट बताने वाला हूँ जो आपको Dry cell में हमेशा मदद करेंगे और आपको लाइव। सो फ्रेंड्स, जब भी आप कोई एक Dry cell खरीदोगे दुकान से तो उस Dry cell की एक्सपायर डेट देख लेना। मतलब ये जो Dry cell होता है इसमें बहुत सारे ये जो वेट पल्प होता है, इलेक्ट्रोलाइट होता है, तो इसके केमिकल रिएक्शन की वजह से जब ये जो Dry cell है ये फैक्ट्री से अगर बन के आ गया तो उसके बाद से ही इसकी केमिकल रिएक्शन स्टार्ट हो जाएगी और ये अंदर ही अंदर ही केमिकल रिएक्शन चालू रहेगी और इसका जो इलेक्ट्रिक करंट है ये धीरे-धीरे कम होने लगेगा। इसलिए जब भी आप दुकान में कोई एक Dry cell खरीदोगे तो आप देख लेना कि वो कब पार्सल आया दुकान में। अगर बहुत पुराना है सेल तो आप उस सेल को बिल्कुल मत खरीदना क्योंकि उसमें बहुत कम पावर बची होगी। तो I hope आपको समझ गया होगा।